बहुत समय पहले की बात है। गर्मी का महीना था। सूर्य देवता धरती पर अग्नि बरसा रहे थे। भयंकर गर्मी पड़ रही थी। एक चींटी थी जिसका अधिक गर्मी के कारण बुरा हाल हो रहा था। उसे बहुत प्यास भी लग रही थी। चींटी अपनी प्यास बुझाने के लिए पानी की तलाश कर रही थी। कुछ देर आसपास तलाश करने के बाद वह एक नदी के पास पहुंची। सामने पानी था, लेकिन पानी पीने के लिए वह सीधे नदी में नहीं जा सकती थी, इसलिए वो एक छोटे से पत्थर के ऊपर चढ़ गई। लेकिन जैसे ही उसने पानी पीने की कोशिश की, वो नदी में जा गिरी और बचने की कोशिश करते हुए चिल्लाने लगी।
बचाओ, बचाओ, मुझे बचाओ, कोई बचाओ, बचाओ, कोई बचाओ, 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 कोई है, बचाओ, बचाओ,
उसी नदी के किनारे एक पेड़ था जिस पर एक कबूतर बैठा था।
बचाओ, बचाओ, मुझे बचाओ,
कबूतर को उस पर तरस आया और उसने चींटी को बचाने के उपाय सोचने लगा, पर उसे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे।
बचाओ, बचाओ, मुझे बचाओ।
फिर उसे एक उपाय सूझा और तुरंत पेड़ से एक पत्ता तोड़कर नदी में बचने की कोशिश कर रही चींटी के पास फेंक दिया। चींटी उस पत्ते के पास पहुंची और उस पत्ते पर चढ़ गई। थोड़ी देर बाद पत्ता तैरता हुआ नदी के किनारे सूखे में आ गया, जहां कबूतर पहले से ही चींटी का इंतजार कर रहा था। चींटी पत्ते से नीचे उतर गई और कबूतर के पास जाकर बोली,
कबूतर भैया, आज आपके कारण मैं बच गई। अगर कभी मेरी जरूरत पड़े तो मुझे अवश्य बताएं।
जाओ बहन, भला तुम क्या काम आओगी मेरे।
ऐसा बोलकर कबूतर उड़ गया। इस घटना के कुछ दिनों बाद एक दिन एक शिकारी उस नदी के किनारे से जा रहा था।
उसे क्योंकि शिकार नहीं मिला था इसलिए वो बहुत उदास था। तभी उसे कबूतर दिखा और सोचने लगा, ये कबूतर मिल जाए तो मजा आ जाएगा। ये सोचकर उसने वहीं पर जाल लगा दिया और उसने दाना भी डाल दिया। वो थोड़ी दूर जाकर छिप गया और उम्मीद करने लगा कि वो कबूतर को पकड़ लेगा। कबूतर ने जैसे ही जमीन में दाना देखा, वो उसे खाने के लिए नीचे आया और शिकारी के जाल में फंस गया। कबूतर जाल से निकलने की कोशिश करने लगा पर निकल नहीं पाया। तभी उसकी नजर जाल के पास बैठी चींटी पर पड़ गई और उसे याद आया कि जरूरत पड़ने पर चींटी ने मदद करने का भरोसा दिया था। पर कबूतर यह जानकर निसहाय हो गया कि चींटी बहन क्या कर सकती है। चींटी को कबूतर पर तरस आया और लगी कबूतर के जान बचाने के उपाय सोचने। तभी शिकारी ने कबूतर के फंसे हुए पैर को निकालकर और जाल पकड़कर चलने ही वाला था कि चींटी को एक उपाय सूझा और चींटी ने तेजी से जाकर शिकारी के पैर में जोर से काट लिया और कराहने लगा। आ, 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 आज का दिन ही बुरा है। तेज दर्द के कारण शिकारी ने उस जाल को छोड़ दिया। कबूतर को जाल से निकलने का मौका मिल गया और वो तेजी से जाल से निकलकर उड़ गया। शिक्षा, कर भला तो हो भला।
हमारे YouTube channel को अभी सब्सक्राइब करें। नए वीडियोस देखने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं। आप हमारे वीडियोस पर अपना कमेंट जरूर दें। वीडियो को लाइक करके अपने मित्रों को शेयर जरूर करें।